Hello friends, good morning. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज का जो ब्लॉग है वो है परी के बर्थडे का, यानी टेंथ अक्टूबर का। तो हम जा रहे हैं मनीष के घर, भाई के घर। तो आ, वो लोग रेंट पे रहते थे, अभी उन्होंने रिसेंटली अपना घर बाय किया है और आज है शिफ्टिंग डे। तो परी का बर्थडे भी है और शिफ्टिंग डे भी है और आज का दिन होने वाला है बहुत ही हेक्टिक। तो मैंने बहुत कम कम वीडियो जो है शूट की थी, जहाँ याद आ गए वहाँ शूट कर ली, जहाँ रह गया वहाँ रह ही गया। तो यहाँ पे हम लोग मॉर्निंग में पहुँच गए थे उन लोगों के पास, मतलब इलेवन ओ क्लॉक के आसपास, क्योंकि उस टाइम पे जो है मूवर एंड पैकर्स आने वाले थे। तो वो लोग भी लगे हुए हैं, हम भी लगे हुए हैं और जो पैकिंग है वो हो रही है क्योंकि हम लोग शिफ्ट कर रहे हैं आज, जैसे मैंने बताया, न्यू घर में। तो यहाँ की पैकिंग है, वहाँ की सफाई वगैरह है, वो सब करना है और हम लोग ही हैं, यानी भाई भाभी हैं और मैं और विनोद हैं और साथ में हमारे चार बच्चे हैं <laughs> जिसमें कि दो तो बहुत ही शैतान है जिनके हमेशा ही फ़ाइट होती रहती है, परी और कोको की। तो इनकी फ़ाइट लगी रहेगी, काम भी करना है और इनको संभालना भी है। साथ में परी के बर्थडे का जो प्रिपरेशन है वो भी करनी है, क्योंकि अभी तक हम लोगों ने केक बुक नहीं किया, कैसे क्या होगा कुछ नहीं बताया, मतलब इवन सोचा भी नहीं था हमने कि कैसे क्या करना है। जस्ट शिफ्टिंग का था कि शिफ्टिंग आज हमें करनी थी और शिफ्टिंग पे भी बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ हुई है, वो आपको नेक्स्ट ब्लॉग में बताऊंगी मैं। तो हम लोग चाय बना करके नहीं, हम चाय बना करके नहीं लेके गए थे, हमने ऊपर वालों से चाय बनवाई थी, जबकि हम लोगों की बात ये हुई थी कि हम जो है गैस को छोड़ देंगे, चाय चीनी मतलब चाय का जो भी सामान होगा ना उस सामान को छोड़ के, गैस को छोड़ के बाकी सब पैकिंग करेंगे। बट ऐसा कुछ हुआ नहीं प्लानिंग के अकॉर्डिंग। तो सब चीज़ें हैं वो पैक्ड हो गई थी और हम लोग वहाँ से पैकिंग करवा के, और जब वो लोग यहाँ पे सामान छोड़ गए थे तो हमने जो नया घर है उसकी सफाई की थी। इसकी सफाई भी पहले हम नहीं कर पाए थे, बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल रहा था। तो ये मालती है जो कि पिंकी के यहाँ पे काम करती हैं, तो मालती आ गई थी, मालती को बुला लिया था और जो सामान है सारा शिफ्ट हो चुका है। तो ये घर है, मैं आपको दिखा देती हूँ, जहाँ पे मालती और पिंकी खड़े थे वो किचन है। ये है एक बाहर वाला रूम, टू बी एच के है ये, और रोहिणी सेक्टर ट्वेंटी वन में उन्होंने लिया है। यहीं पे वो रेंट पे रहते थे सेम पॉकेट में, और सेम इसी में उन्होंने जो है घर बाय किया है। एंड ये दो बाथरूम है, ये कॉमन वाला वॉशरूम है और ये जो है लिविंग एरिया है। लिविंग एरिया काफ़ी बड़ा है, तो ये मुझे इसका प्लस पॉइंट लगा इस घर का। लिविंग एरिया काफ़ी स्पेशियस है, मतलब सोफे वगैरह आके भी बहुत स्पेस बच जाता है। और ये यहाँ पे टीवी पैनल है जो कि काफ़ी स्टोरेज के साथ बनाया हुआ है, अच्छी खासी स्टोरेज है। एंड लिफ्ट भी है इसमें, तो आप पूछेंगे तो <laughs> मैं पहले ही बता देती हूँ। ये सिक्सटी मीटर का है, लिफ्ट के साथ है, बट ये जैसे ना दो का जोड़ा बना है सिक्सटी में, तो थोड़े स्पेस इसमें ज़्यादा निकल आया है। और ये उनको पड़ा है अराउंड सिक्सटी फाइव लाख के अराउंड उनको पड़ा है। और ये जो है अंदर वाला रूम है, फर्निशिंग जो है काफ़ी अच्छी की हुई है, जो कलर वगैरह ना वो काफ़ी अच्छे से लिया हुआ है, मतलब जो फर्नीचर कलर है वो।
तो पिंकी यहाँ पे अलमारियाँ सेट कर रही है, मैं वीडियो शूट कर रही थी, मालती किचन में लगी हुई है, फिर किचन को जो है जब किचन क्लीन हो जाएगा तो मैं किचन को लगा दूँगी। तो अलमीरा जो बनी हुई है ना बेडरूम में, ये भी काफ़ी अच्छी खासी स्पेशियस है और ये टीवी पैनल है और इधर वॉशरूम है। तो ये मास्टर बेडरूम है जिसमें कि बाथरूम अटैच है और बाहर वाला जो है एक कॉमन वॉशरूम है। और इसमें सेक्टर ट्वेंटी वन में क्या है ना, पीछे गलियाँ भी हैं तो वेंटिलेशन का काफ़ी अच्छा है यहाँ पर, पूरे घर में मतलब रोशनी बहुत अच्छे से जाती है। जैसे बेडरूम है ये, इसमें भी एक काफ़ी बड़ी जो है विंडो है और ये जो ड्रेसिंग एरिया है ये भी दिया हुआ है, प्रॉपर बनाया हुआ है। ड्रेसिंग एरिया में उन्होंने सिर्फ मिरर लगा के दे रहे थे, तो बाकी ये पिंकी ने ही अपने हिसाब से जो है ड्रेसिंग एरिया बनवाया है, स्टोरेज, और मिरर के पीछे भी जो है स्टोरेज है वो बनवाई है। तो इसके बाद मेरा जो काम है वो स्टार्ट हो गया था और देखिए सुबह से रात हो चुकी है और अब हमारा जो किचन है उसको सेट करने का जो है टाइम आया, क्योंकि हर चीज़ को वॉश करके जो है उसको फिर हम लगा रहे थे, पहले अंदर बाहर से जो है पूरा किचन क्लीन किया और उसके बाद हम लोगों ने इसको लगाया। उसके बाद एक और चीज़ थी कि सामान तो शिफ्ट हो गया था और कल जो है इसका हवन वगैरह है तो उसकी हम तैयारी कर रहे हैं कि क्या-क्या बनेगा और किस-किस को बुलाना है, तो वो सब हम यहाँ पे लिख रहे हैं। और परी के केक का अभी तक कोई अता पता नहीं था, अराउंड शायद सिक्स थर्टी के अराउंड यहाँ पे जो है ना टाइम हो गया था। इसके बाद ही हम यहाँ पे ये डिसाइड करने के बाद कि कल के फंक्शन में कौन-कौन आएगा, हवन पे किस किस को बुलाना है, क्या-क्या बनेगा, वो सब डिसाइड करने के बाद हम जो परी का केक है वो बुक करवाने के लिए गए थे। और सुबह से कोई भी नहीं नहाया है, सबकी हालत जो है ख़राब है, क्योंकि जो इलेक्ट्रिशियन वगैरह है वो भी आए थे पंखे वंखे लगाना, क्योंकि गर्मी थी अभी तक, तो वो सब भी अरेंज करना, क्योंकि कल मेहमान आएंगे तो एटलीस्ट फ़ैन तो होना ही चाहिए, उनके बैठने का अरेंजमेंट कहाँ कैसे क्या करना है, तो वो सब हम लोग यहाँ पे डिसाइड करने कर रहे हैं, विनोद, पिंकी, मनीष और मैं, तो हम चारों यहाँ पे डिसाइड कर रहे हैं। और जो खाना पीना है दिन में हम लोगों ने बाहर से ही मंगवाया था और इसके बाद हम करेंगे परी के जो है आ, उसका प्रिपरेशन करेंगे। और टाइम आप यहाँ पे देख सकते हैं एट थर्टी होने वाले हैं और अब हम जो है जा कर के थोड़ा सा रेडी होंगे। और मालती को हम लोग वहाँ से अपने साथ ले आए थे। मालती को हमने बोला कि क्योंकि ज़्यादा खाना बनेगा नहीं, सब्जियाँ बननी है, थोड़ी थोड़ी ही बननी है, तो दो सब्जियाँ हमने उनको बोली है बनाने के लिए, अरवी और जो है गोभी रखी थी तो हमने गोभी मसाला उसको बोला है बनाने के लिए, तो तरी वाली अरवी हो जाएगी और गोभी मसाला हो जाएगा, क्योंकि खाना अब हम बनाएंगे तो फिर बिल्कुल भी टाइम नहीं बचेगा किसी भी चीज़ के लिए। और जो है खाना बाहर से मंगवाना नहीं है, क्योंकि दिन में भी हम लोगों ने बाहर से खाया था तो बिल्कुल मूड नहीं था। तो फिर मालती ने बोला कि वो हेल्प कर देगी, तो मालती को, को हमने किचन का काम दे दिया है, खाना बनाने का और किचन का पूरा जैसे क्लीनिंग वगैरह का काम मालती संभाल लेगी। तो यहाँ पे हम लोगों ने जो है बच्चों ने ये बलून्स वगैरह भर दिए थे, फुला दिए थे, तो ये मैंने लगा दिए हैं और इसके अलावा कोई भी डेकोरेशन नहीं की है। बिल्कुल भी नहीं सोचा था कि इस तरह से जो <laughs> बर्थडे है वो सेलिब्रेट होगा विदाउट एनी मतलब कुछ थिंकिंग के, ऑर्गेनाइजेशन के, कुछ भी मतलब ऐसा नहीं था। बस जो होता जा रहा था टाइम के अकॉर्डिंग हम वैसे ही कर रहे थे। तो विनोद और परी नहा के आ चुके हैं तो विनोद परी को रेडी कर रहा है। उसके बाद मैं जाऊँगी नहाने के लिए, नीरव हो चुका है रेडी। तो बच्चे तो नहा चुके थे, उनको हमने जैसे बोल दिया था पहले ही तो वो सारे नहा के रेडी हो चुके थे। और अभी हमारी बारी है और जो है हम सब लोग बस नहा धो करके और रेडी हो गए हैं। और परी के लिए मैंने ना कुछ वो मंगवाए थे। आ, जो है उसके गिफ्ट मंगवाए थे तो मैंने उसके लिए ना ये कुशन मंगवाए हैं दोनों। चार कुशन हैं ये सन वाला है और स्टार है मून है क्लाउड है ये वाला जो है। आ, तीन का ही सेट आता है शायद और एक ये चार का सेट आया है ध्यान नहीं मुझे। हाँ तीन का सेट आया है जो सन वाला है ना वो अलग से है। तो ये परी का गिफ्ट है और और भी परी के गिफ्ट है वो मैं दिखाऊँगी आप लोगों को। और यहाँ पे हो रही है हलवाई से बातें कि कल के लिए हलवाई को मिल ही नहीं रहा था क्योंकि अर्जेंट में कैसे मिलेगा? रात के नौ बजने वाले हैं और कल सुबह हमें जो है खाना तैयार करवाना है दोपहर को। तो हलवाई भी नहीं मिल रहा, वही स्ट्रगल चल रहा है कि हलवाई मिल जाए कल के लिए कोई और साथ में परी का बर्थडे। तो यहाँ पे पिंकी भी जो है नहा धो के और रेडी हो रही है और मैं भी हो चुकी हूँ। तो एटलीस्ट सोचा कि केक कटिंग होगा, सात दिन से थके हुए हैं, थोड़ा लेट हो गए हैं तो थोड़ा और लेट सही तो लेट में लेट <laughs> सही कोई दिक्कत नहीं है, घर की बात है, चलता रहेगा। और यहाँ पे मामी बेटी की जो है वो बातें चल रही है, परी छुप रही है और मामी उसको छुपा रही है। <laughs> कितनी अच्छी जगह है ना। तो इस तरह से परी का बर्थडे सेलिब्रेशन होगा वो सोचा नहीं था और ये वीडियो मैं काफ़ी लेट डाल रही हूँ बट it's okay. And हाँ यार, परी के लिए ना कोई ड्रेस भी नहीं ले पाए हम आ, बस इन सब के चक्कर में। लेकिन परी का फेवरेट केक उसको मिल गया। तो परी को चाहिए था Unicorn का केक, उसको लेना था कि मुझे इस बार Unicorn चाहिए, Unicorn केक चाहिए। और ये बहुत ही अच्छा जो है ना केक बन के आया। अच्छा ये जो केक है ना इसके ऊपर जो पिक्चर है ये भी थोड़ी सी ना डिफरेंट थी, तो इसमें हमने थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करवाया। ये जो बाल है ना Unicorn के, ये कुछ अलग स्टाइल में थे, तो हमने उसको भैया को बोल के कि आपको इस तरह के दो पिक्चर को मिला करके हमने Unicorn की ये वाली पिक्चर बनवाई, जो कि बहुत ही सुंदर लग रही है। आप बताइएगा कि कैसी लगी और परी देख के खुश हो गई। वही होता है ना बच्चों की अगर कोई डिमांड है और आप उसको पूरी कर सकते हैं और तो उसको फिर देख के मतलब जब बच्चे खुश होते हैं तो लगता है कि हाँ यार हमने जो किया उससे वो खुश हो गए तो वो अच्छा ही है। तो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जिससे बच्चे खुश हो जाते हैं तो अच्छा लगता है। और कई बार होता है कि बच्चे बोलते हैं वो चीज़ नहीं हो पाती तो उनको पसंद नहीं आती, बट हाँ परी को बहुत अच्छा लगा ये वाला केक। वो मतलब बिल्कुल उसने बोला thank you पापा, thank you मम्मा, आपने मेरे लिए Unicorn का केक लेके आए। तो इसमें भी काफ़ी हमें टाइम लगा था इसको भी चूज़ करने में फाइनली, बट जो भी हुआ उसको पसंद आ गया। परी बहुत ज़्यादा चूज़ी है, उसको चीज़ें बहुत मतलब बहुत लेट जा कर के उसको जो है वो पसंद आती है। आ, <laughs> तो ये था परी का बर्थडे। और ये फू अभी तक हम लोगों ने कुछ किया नहीं था <laughs> और पहले ही उसने फू कर दिया था क्योंकि हम लोग वीडियो वगैरह बना रहे थे, कोई रेडी नहीं था। तो उससे पहले, जिससे पहले हम बोलते उससे पहले तो उसने फू ही कर दिया। आ, <laughs> मतलब ऐसे ही बोलते हैं हम, कैंडल ब्लो कर दी उसने। तो आ, ये हो गया है परी का बर्थडे और सारे छोटे छोटे बच्चे हैं, पलवित है, पलवित को भी मतलब छोटे बच्चों को यही रहता है ना कि हाँ मेरा भी बर्थडे है, तो पलवित भी कह रहा है कि हाँ मेरे को भी केक कट करना है, तो <laughs> भाई हमने बोला कि चलो तू भी हाथ लगा ले। तो सारे छोटे बच्चों को ऐसा ही रहता है, परी को भी रहता है किसी का भी बर्थडे हो तो परी को रहता है कि मैं केक कट करूँ। <laughs> और ये देखिए परी को, ए ये <laughs> केक कट करके पहले खुद ही टेस्ट कर लिया है। <laughs> तो यहाँ पे हम लोगों ने और किसी को नहीं बुलाया था, बस हमारे ऊपर जो है अनु हैं उनको बुलाया था, क्योंकि वो लोग परी से बहुत प्यार करते हैं, बहुत ज़्यादा कनेक्टेड है परी भी उनके साथ और वो भी परी के साथ। तो उनको बस वही लोग थे और हम थे और मतलब मनीष की फैमिली थी, तो बस हम लोग ही थे और मंजीत आया था, मतलब मंजीत तो है ही, तो बस हम लोग ही थे, मतलब फैमिली थी हमारी, और किसी को हमने ऐसा कुछ आ, उस तरह से सेलिब्रेट नहीं किया। छोटा सा सेलिब्रेशन था फैमिली वालों के साथ में, तो बहुत अच्छा लगा और बच्चे खुश हो गए, तो सबको केक भी बहुत पसंद आया, रेड वेलवेट केक था तो काफ़ी अच्छा है, अच्छा लगा था। तो बस कुछ इस तरह से जो था वो सेलिब्रेशन था बर्थडे का, जो कि बिना सोचे समझे और टाइम के साथ जैसे हुआ, जो प्रिपरेशन हुई उस हिसाब से हमने ये कर दिया था। तो ये था परी का फोर्थ बर्थडे जो कि हमें याद रहेगा। और हम लोगों ने बहुत कोशिश की थी कि मनीष के घर का जो गृह प्रवेश है ना वो टेंथ को मिल जाए, तो टेंथ को हो ही नहीं पाया था। और हुआ भी था लेकिन टेंथ को पंडित जी ने बोला था, लेकिन डेट की कुछ कन्फ्यूज़न हो गई तो फिर इलेवेंथ को हुआ, तो हमारी गलती से वो रह गया था, अदरवाइज़ टेंथ को ही हो जाता। हम सोचे थे परी का जो बर्थडे है वो मनीष के नए घर में ही सेलिब्रेट करेंगे, क्योंकि वही उसका बर्थडे आ रहा था। बट वो क्योंकि आज जब तक पूजा नहीं होती है घर में तो खाना पीना नहीं होता है, तो इस तरह से नहीं हो पाया। अदरवाइज़ प्लान था कि विनोद जो है उसके घर पे मनाई है मनीष के। और यहाँ पे आप सोचोगे मेरे को क्यों खिला रहे हैं, मुझे क्यों लगा रहे हैं, तो क्योंकि टेंथ अक्टूबर को मेरा भी बर्थडे आता है। <laughs> यस, परी का और मेरा बर्थडे सेम डेट को है, टेंथ अक्टूबर को। जो मेरे न्यू सब्सक्राइबर हैं उनको नहीं पता होगा तो मैं बता देती हूँ। और परी यहाँ पे रो रही है कि क्यों केक लगा रहे हो। <laughs> और परी के लिए एक बिग सरप्राइज़ तो यहाँ पे बचा हुआ था। परी ने Unicorn टॉय भी मांगा था, जिस पे बैठ के वो खेल सके, जिसको गले में उठा सके, लेट सके उसके साथ। तो उसने एक बिग वाला Unicorn मांगा था, तो ये मैंने अमेज़ोन से ही लिया था और काफ़ी अच्छा जो है ये आया है। काफ़ी सारे कलर में था, तो ये ना दो या तीन कलर में है, तीन कलर में है, तो ये ऐसे रैंडमली कोई भी कलर आपके पास आ जाता है। तो ये काफ़ी मुझे अच्छा लगा पिंक एंड पर्पल का, और ये ऐसे लेट जाता है, तो परी को भी काफ़ी अच्छा लगा केक भी और उसको अपना ये सरप्राइज़ भी। और मेरे को कोई गिफ्ट नहीं मिला यार, मेरे को किसी ने कोई गिफ्ट नहीं दिया। <laughs> कोई बात नहीं, बड़े हो गए, जब बच्चे आ जाते हैं ना तो फिर मम्मी पापा के बर्थडे ना साइड में ही रह जाते हैं।
चाहे एक ही दिन था तो भी केक पे बस नाम अब तक जब तक शायद परी को पढ़ना नहीं आता तब तक तो केक पे नाम चल जाएगा, लेकिन शायद मुझे लगता है जब उसको पढ़ना आ जाएगा ना तो वो बोलेगी कि केक पे सिर्फ़ मेरा ही नाम होना चाहिए। <laughs> तो जैसे उसको बोल रहे थे ना कि आज मम्मा का भी बर्थडे है तो कह रहे नहीं मतलब गुस्सा कर रही थी कि नहीं मम्मा का बर्थडे नहीं है, सिर्फ़ मेरा बर्थडे है। तो थोड़ी बड़ी हो गई तब इस चीज़ को समझ जाएगी। तो बस खाना बन रहा है, सब्ज़ी वगैरह तो बना दी थी मालती ने और फिर हमने मालती को छुड़वा दिया था क्योंकि लेट हो गया था, उसको भी घर जाना था, वो भी हमारे साथ सुबह से ही लगी हुई थी। तो सब्ज़ी वगैरह वो बना गई थी, बर्तन वगैरह कर गई थी तो बस अब अब हम लोगों को खाना बनाना है एंड सर्व करना है। तो पहले हम लोगों ने सोचा थोड़ी चाय पी ले क्योंकि मंजीत गया हुआ था मालती को छोड़ने के लिए और मनीष भी और विनोद भी थोड़े से बिज़ी थे हलवाई के चक्कर में। तो हम लोगों ने चाय बना ली, पहले थोड़ी सी चाय पियेंगे, उसके बाद उसके बाद सब एक साथ मिलकर डिनर करेंगे। तो ये था मेरे आज का जो है वीडियो। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को पसंद आया होगा परी का फोर्थ बर्थडे एंड मेरा कौन सा बर्थडे था वो मैं नहीं बताने वाली हूँ। <laughs> तो परी और मेरा बर्थडे सेलिब्रेशन था कुछ इस तरह से, जो कि बिना मतलब प्लानिंग के था, लेकिन हाँ काफ़ी अच्छा गए हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि वीडियो पसंद आई होगी। आपके कमेंट का वेट रहेगा। आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी, तब तक के लिए बाय बाय। और ये हमारी है मटको रानी।
Bye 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 bye.